मेरे balcony garden में मैं आज कुछ काम करने वाली हूँ और वही video मैं आपके साथ share करने वाली हूँ। तो आप देख रहे हैं ये जो bramhakamal का प्लांट है, इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो रही है और इसके जो पत्ते हैं वो यहाँ वहाँ फैल रहे हैं और इसकी वजह से balcony garden में मैं कुछ काम भी नहीं कर पा रही हूँ। तो अभी मुझे इसे अच्छे से सेट करना पड़ेगा एक साइड में। आप देख रहे हैं इसकी ग्रोथ ही बहुत अच्छी हो रही है और आ, मुझे इसको काटना नहीं है। bramhakamal का जो प्लांट है उसके जो पत्ते होते हैं उसमें flowers आते हैं, तो इसे पत्ते नहीं काटने चाहिए। कभी-कभी गलती से मेरे हाथ से कोई पत्ता टूट जाता है तो वो भी मैं फिर से दूसरी पॉट में लगा देती हूँ और इसकी वजह से उस मेरे balcony garden में bramhakamal के बहुत सारे प्लांट भी हो गए हैं। ये जो bramhakamal का प्लांट है इसे हमेशा सपोर्ट की ज़रूरत होती है, क्योंकि इसकी जो स्टेम होती है वो बहुत नाजुक होती है और इसके पत्ते ही ज़्यादा होते हैं और पत्ते से ही स्टेम निकलती है और flowers भी आते हैं। और ये मेरा panplant है, आप देख सकते हैं दीवार को पकड़ के कैसे ऊपर जा रहा है, लेकिन अभी मेरे balcony garden में बहुत सारी धूप आ रही है। ज़्यादा धूप के कारण ये जो प्लांट है ये ख़राब भी हो सकता है। अभी देखिए इसके पत्ते कितने ग्रीन कलर के हैं और देखने में बहुत ही हेल्दी है। अभी मैं इस सीढ़ी पे चढ़ के उसको निकाल रही हूँ, लेकिन ये अगर दीवार को पकड़ता है तो इसे हमेशा पानी का स्प्रे करना पड़ता है, लेकिन इतनी ऊंचाई पे मैं इसे पानी का स्प्रे नहीं कर सकती हूँ। तो अभी मैं इसके वो निकाल के नीचे लेती हूँ और जब मुझे टाइम मिलेगा मैं इसके लिए मॉस्टिक भी बनाऊँगी। नहीं तो इतनी गर्मी में जब ये दीवार गर्म हो जाएगी तो ये प्लांट भी ख़राब हो सकता है। इसके पत्ते जो है ये पीले पड़ेंगे तो ख़राब भी लगेंगे। जब भी हम कोई plants लगाते हैं तो उन्हें ऐसे ही नहीं छोड़ना चाहिए, उनकी अच्छे से देखभाल भी करनी चाहिए। तो ये देखिए ये अभी कितने हेल्दी बन गए हैं मेरा panplant। और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो bramhakamal का प्लांट है उसे मैंने मेरा जो बेलपत्र का प्लांट है उसी पॉट में ऐसे ही लगा दिया था और आज देखिए उसकी ग्रोथ इतनी अच्छी हो गई है। लेकिन ये इतना बढ़ रहा है ना तो पूरी जगह मेरी बालकनी की इसने कवर की है। अभी इसे मैं अपनी जो पहले वाला मदर प्लांट है उसमें लगाऊँगी तो एक साइड में ये प्लांट अच्छे से रहेगा भी और मुझे balcony garden में काम करने के लिए जगह भी हो जाएगी। बालकनी गार्डनिंग करना बहुत बड़ा टास्क है, क्योंकि बालकनी में जगह बहुत ही कम होती है, उसमें हमारा काम भी होता है, कपड़े सुखाने होते हैं, कुछ सामान भी रखा हुआ होता है और ऊपर से इतने सारे प्लांट भी लगे हैं। आप देख रहे हैं जो मैं plants लगा रही हूँ वो पहले ही मैंने अपने जो पोछा लगाने का मॉप होता है उसके बकेट में मदर प्लांट लगा हुआ है। ज़्यादातर मैं अपने घर में जो वेस्ट चीज़ें होती है उसमें ही बहुत सारे plants लगाती हूँ।
मुझे कहीं पे भी plants की कटिंग, plants के पत्ते जो ग्रो हो सकते हैं मिल जाएंगे, मैं उठा के लेके आती हूँ और अपने पॉट में लगाती हूँ। ऐसे ही ये जो bramhakamal है इसका एक पत्ता मुझे मिला था, वही मैंने ग्रो किया है और आज उसी से देखिए कितने सारे plants भी बन गए हैं। ये जो bramhakamal का प्लांट है इसमें बहुत ही खूबसूरत flowers आते हैं। इसमें जो flowers आए थे तो उसका भी video मैंने share किया है, उसकी link भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर दूंगी, आप वो video ज़रूर देखना। आज का मेरा video आपको कैसे लगा comment बॉक्स में ज़रूर बताना और पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना।